हलो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे टोप नाइन शोट मूवीज के बारे में तो दोस्तो हो सकते हैं आपने इन शोट मूवीज को देख रखा हो तो इन मूवीज को पूरा जानने के लिए वीडियो को पूरा देखे दोस्तो अगली फिल्म का नाम है Albert पिंटो को घृसा क्यों आता है फिल्म Albert के बारे में है जो कि गायब हो जाता है जिस से रिते करीब ही काफी परेशान होते हैं और इस फिल्म का आप Amazon Prime पर देख सकते हैं दोस्तो इस फिल्म का नाम Before Sunset एक romantic story है यह है फिल्म सॉलीन और जैसी के बारे में जो एक साल बात दुबारा वापस से मिलते हैं और अपने फिलिंग्स को याद करते हैं और आप इसे अमेजन प्राइम पर देख सकते हैं दोस्तो अगली फिल्म होट रोड एक काफी इंस्माइरिंग कहानी है जिसे आप नेटफिलिक्स पर देख सकते हैं और इस फिल्म को आपको बता दी कि ओसकर भी मिला है दोस्तो इस शोर्ट मुवी का नाम है पी हुजे एक छोटी सी बच्ची की कान ही है जो कि मैस दो साल की होते हैं फिल्म में दिखाय जाता है कि पती से बहस के बाद पतनी आत्माहत्या कर लेती है और इसके बाद दो साल की बैटी सारा दिन घर में अकेले रह जाती हो इसे देख सकते हैं आप नेटफिलिक्स पर दोस्तो अगली फिल्म का नाम है रैकर रेकर की कहानी दो दोस्तों के उपर बनी है जो रोट रिप के दोराने खतर नाक ट्रक वाले से सामना करते हैं और यह है आप जी फाइफ पर देख सकते हैं दोस्तो इस शोट फिल्म का नाम है डॉंट ब्रीथ और इसमें दिखाए जाता है कि तीन बदमाश शोड़ी के लिए गंधे को निशाना बनाता है लेकिन इसमें काफी सस्पेंस है इसे आप नेट्फिलिक्स पर देख सकते हैं हाली में रिलीज हुई तारा सुतारिया की फिल्म अपूर वा इस फिल्म में दिखाए जाता है कि चार लोग एक लड़कियों को गिडिनाप करते हों लेकिन वो लड़की अपने बचाओ के लिए चारों के एक एक करके मार देती है